हेलो बच्चों, आज का हमारा सवाल है वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता इलेक्ट्रॉन के अनुगमन वेग में संबंध है। हमें चार ऑप्शन दिए गए, हमें सही ऑप्शन बताना है। अब देखिए बच्चों, हम जानते हैं कोई भी इलेक्ट्रॉन अगर किसी चालक में इलेक्ट्रिक फ़ील्ड ई लगा हुआ है और इलेक्ट्रॉन मूव कर रहा है तो इलेक्ट्रॉन पे आपका कितना बल लगेगा, F बराबर कितना होगा, माइनस का E गुणा E होगा। जहाँ पे माइनस क्या बताता है कि बल की दिशा, अगर इलेक्ट्रिक फ़ील्ड इस दिशा में है तो बल इस दिशा में लगेगा। ठीक है, ये हो गया हमारा F का मान। और अगर हम त्वरण देखें, त्वरण कितना हो जाएगा, माइनस का ई ई बटा एम के बराबर होगा। अब किसी भी चालक में औसत वेग इलेक्ट्रॉन का प्रारंभिक औसत वेग अगर हम देखें तो वो क्या होता है, शून्य होता है, तो u का मान शून्य होगा। और ये हमारा त्वरण कैसा है, एक समान त्वरण निकल के आया है। अगर हमारा वैद्युत क्षेत्र एक समान है तो त्वरण भी क्या होगा, एक समान होगा। तो गति के प्रथम समीकरण के अनुसार v बराबर क्या हो जाएगा, u प्लस ए टी के बराबर होगा। तो v बराबर कितना होगा, जीरो प्लस ए का मान रख दें, माइनस का ई ई बटा एम गुणा टाउ। अगर हम b का केवल मान लेते हैं, केवल इसकी संख्यात्मक मान लेते हैं, तो वो कितना हो जाएगा, ई ई टाउ बटा एम के बराबर होगा। अब यहाँ पे देखिए इलेक्ट्रॉन का आवेश ई क्या है, कांस्टेंट है। टाउ आपका क्या है, दो टक्करों के बीच का समय जो कि पदार्थ पर या धातु पर निर्भर करता है, वो भी कांस्टेंट है, और इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान m भी कांस्टेंट है। तो यहाँ से अनुगमन वेग vd किसके समानुपाती निकल के आता है, E के समानुपाती निकल के आता है। तो हमारा कौन सा ऑप्शन सही होगा, हमारा पहला ऑप्शन सही होगा। आशा है आपको सोल्यूशन पसंद आया होगा। धन्यवाद।